फिर से मैं प्रसासन को आउगत कराना चाहता हूँ कि लखनों में आक्सीजन की बड़ी किलत है जो लोग घरों के अंदर कॉरंटाइन हैं आइसोलेट हैं उनको आक्सीजन समय से मिलती रहेगी तो उनकी जान निच्छी तरीके से बच जाएगी और अस्पतालों पर भी बोज निच्छ कम रहेगा लेकिन एक्सीजन रिफलिंग कराने लोग दिन दिन भर रात रात भर खड़े रहते हैं उसके बाँजूद भी तमाम लोगों को आक्सीजन नहीं मिल पा रहे हैं लोगों की जान जा रहे हैं यह जिम्मेधारी हमारी आपकी सब की बंती है कि हम लोगों को आक्सिजन मोहिया कराएं इतने फोन हमारे पास आते हैं सेक्रो की संख्या में रोज होना रहे हैं और लगातार विचारे वो गिडिलाते रहते हैं हाथ जोडते रहते हैं फोन पर कि हमको किसी तरीके से आक्सिजन उखलबते रहेंगे मेरे सामने मजबूरी आ जाएगी और मजबूरी है मजबूर होकर कि मुझे धरने पर बैट जाना पड़ेगा मैं नहीं बैटना चाहता इसलिए कि अफरात अफरी का कोई महौल ना बन पाए लेकिन अगर समय से सही तरीके से लोगों को आक्सिजन रिफलिंग प्लांट पर उफलद नहीं कराएगी उन लोगों को जो घरों के अंदर आइसोलेट होकर कॉरंटाइन होकर अपने को फीर करने का प्रियास कर रहे हैं आक्सिजन की वज़े से उनकी जान अगर जाएगी तो ये बहुत ही भयावा इस्तिती है बहुत ही खराब है और बहुत ही निंदनी होगी इसलिए मेरा प्रिशाशन से आगरे है कि सभी लोगों को जो लोग भी लाइन में महां खड़े है एक सरंडर, दो सरंडर, तीन सरंडर, चार सरंडर इससे ज़्यादा वो लोग नहीं लेते हैं उन लोगों को गैस, आक्सीजन गैस जीवन की प्राडवाई है उनकी उसको जरूर उपलब्द कराने का काम करें मेरी बात को संग्यान में ने और ततकाल हर आक्सीजन गैस रिफलिंग प्लान पर उन सभी लोगों को गैस उपलब्द कराएं